शेर और शेरनी जंगल के सबसे शक्तिशाली शिकारी होते हैं। उनका जीवन संगर शौर साहस से भरा होता है। चाहे मौसम कैसा भी हो। जब गर्मी की तपती धूप में जंगल सूख डाता है या जब रेगिस्तान की उबढखा बर जमीन पर कदम रखना पड़ता है। शे खेके समय जब पानी की एक एक बूंद के लिए जंगल के अन्य जानवर संगर्श कर रहे होते हैं। शेर और शेरनी अपनी रणनीती से शिकार पकड़ लेते हैं। उनकी सुंगने की क्षमता और शिकार पर नजर रखने की कुशलता उन्हें जंगल में सबसे ज़्यादा शिकारी बनाती है। वे बड़े बड़े जानवरों को भी गिरा सकते हैं। चाहे वे कितने भी तेजो और फुर्तीले क्यों ना हो। रेगिस्तान में भी जहां तापमान असेहनिय हो सकता है और शिकार ढूंदना मुश्किल शेर और शेरनी कभी ठार नहीं मानतें। वे द श्थितियां कितनी भी कठिंग कि ना हो। वे हमेशा अपने परिवार और खुद के लिए खाना ढूंदने में सकल रहते हैं। यही कारण है कि उन्हें जंगल का राजा और रानी कहा जाता है। तो आएए हम इनके जीवन की इस अनोखी कहानी को करीब से देखें और समझे कि कैसे शेर और शेरनी हर मौसम में अपने जीवन की लड़ाई जीते हैं। रेगिस्तान की तप्तीरेत में एक शेरनी शिकार की खोज में घूंग रही थी। अचानक उसकी नजर एक तेज दढ़ने वाली मौसम पर पड़ी। शेरनी ने बिना समय गनवाए अपनी पूरी ताकत से उसका पीछा किया। मौसम तेजी से भागने की कोशिश करती पेह कमजोर साबित हुई। शेरनी ने मिर्ग पर छलांग लगाई और उसे पकड़ लिया। मिर्ग ने संघर्ष किया। परन्तु शेरनी के मजबूत जवड़ों से बचपाना असंभव था। अंत में शेरनी ने मिर्ग को अपना शिकार बना लिया और रेगिस्तान में अ परिचेत देते हुए जाडियों में छिपकर कुड़ू के जूंड तकरीब से अवलोकन किया। वह बहुत सतर्क थी क्यूंकि उसे सही समय का इंतजार था। कुड़ू अपने भोजन में मशगूल थे बिना किसी खत्रे का एहसास किये। अचानक शेरनी ने अपने मजबू से दबोच लिया। कुड़ू ने छूटने की कोशिश की, परंतु शेरनी की ताकत के सामने उसका संघर्ष ब्यर्थ साबित हुआ। शेरनी ने कुड़ू को मार गिराया और उसे खीच कर अपने जूंड के पास ले आई। इस शिकार में शेरनी के जूंड की भूप मिटा हैं। शिल्चिलाती धूप में शेरनी आखुले मैदान में शिकार की तलाश में इधर उदर घूम रही थी। उनका धैर्य और ध्यान हरकत में था, क्योंकि शिकार की तलाश जंगल के जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। तब ही उनकी नजर एक छोटे गधे, डंकी के जूंड पर पड़ी। इस जूंड में ज्यादतर गधे शांति पूर्वक घास चर रहे थे, लेकिन उनमें से एक कमजोर और छोटा बच्चा था, जो बाकी जूंड से थोड़ा अलग था। शेरनीयों ने उसकी कमजोरी को भामप लिया और प्रण हमला करने का फैसला कि शेरनीया बहुत ही साबधानी से जूंड के पास पहुची ताकि उनकी मौजूदगी का एहसास गदों को ना हो। जैसे ही सही मका आया, शेरनीयों में से एक ने तेजी से दोड लगाई और कमजोर डंकी बच्चे पर हमला कर दिया। डंकी सुस और कमजोर होने के कारण भा भाग नहीं सका और शेरनी के लिए उसे शिकार बनाना आसान हो गया। उसने बिना किसी मुश्किल के अपने मजबूत जवडों से डंकी को जपर लिया, जिससे उसकी पूरी तरह से हार निश्चित हो गई। यह शिकार शेरनी के लिए आसान साबित हुआ क्यूंकि डंकी क कमजोर और सुस्थ होना उसे भागने का मौका नहीं दे पाया। शेरनी ने उसे मार गिराया और अपने जुन की भूख को शांत करने के लिए उसे अपने साथ ले गई। जंगल में यह द्रिशे प्रकृति के उस सक्त नियम को दर्शाता है, जहां ताकतवरी जीवित रहत और कमजोर को अपना शिकार बनना पड़ता है। एक शेरनी अपनी तेज नजरें और धारदार पमजों के साथ जंगल में स्टेल्थिली चल रही थी। उसकी भूख ने उसे एक जोंड जंगली सूरों की और खीचा, जो घास में चूसने में व्यस्त थे। शेरनी ने अप शेशूप से आकरशित कर रहा था। अचानक शेरनी ने अपने पमजों को जमीन पर जमाया और जपटा मारने के लिए तैयार हो गई। उसकी ताकत और गती ने उसे अपने लक्षे की ओर बढ़ने का मौका दिया। जैसे ही उसने जपटा मारा, सूर ने उसे देखकर भी थोकर भाग गए। यह एक्षन उसकी ताकत और शिकार करने की कला का प्रमान था। खुले मैदान में विल्डबीस्ट का जोंड धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। घास चरते हुए और आपस में एक जुट रहकर सफर त्रे कर रहा था। लेकिन उन्हें इस बात का अ का देखा और तेजी से जुट की और दोणी हड़कंप मच गया और विल्डबीस्ट इधर उधर भागने लगे। शेर्नियों ने चालाकी से जुट से एक कमजो या अकेला विल्डबीस्ट अलग कर लिया। एक बार जब विल्डबीस्ट बाकी जुट से दूर हो गया तो शेर्नियों ने उसे चारों तरफ से घेर लिया। उनकी ताकत और फुर्ती का सामना करना विल्डबीस्ट के लिये मुश्किल था। शेर्नियों के पेने पमजे और नुकीले दातों ने जल्दी ही उसे गिरा दिया। कुछ ही पलों में शेर्नियों ने मिलकर उस विल्डब उनका पीछा कर रहा है। शेर्नियों की नजर जूंड में से एक कमजों या छोटा हाथी पर टिक जाती है। वे योजना बनाती हैं और जूंड से उस हाथी को अलग करने की कोशिश करती हैं। शेर्मियां बड़ी चाला की से धीरे धीरे घेरा बंदी करती हैं और जैसे ही उन्हें मौका मिलता है, वे उस हाती पर हमला कर देती हैं. शेर्मियों की सयोक्त शक्ति और तेज हमले के आगे, वे अकेला हाती ज्यादा देर तक खुद को बचा नहीं पाता. शेर्मियां उसे नीचे गिरा देती हैं और शिकार कर लेती हैं. इस पूरे द्रिशे से यह सपष्ट हो जाता है कि जंगल में शेर का अपना एक अलग ही स्थान है. उसकी ताकत और शिकार की क्षमता ही उसे जंगल का राजा बनाती है. जब एक शेर्नी का जोंड भी एक बड़े जानवर को गिराने में सक्षम हो तो शेरों का समराज्य अजय माना जाता है. यही कारण है कि जंगल में शेर को निडर और शक्तिशाली शिकारी के रूप में देखा जाता है. इस ख्लिप में शेरों का जोंड एक जंगली भैस को पकड़ लेता है. शेर अपनी ताकत और चपलता का उ करने की कोशिश करते हैं जंगली भैंसों का जोंग शेरों से अपने साथी को छोड़ाने के लिए हर संभव प्रयास करता है वे अपने सींगों से शेरों को ड़राने और भगाने की कोशिश करते हैं लेकिन शेर अपने शिकार पर काबू नहीं खोते शेरों की ताकत और उनकी शिकार करने की रणनीती इतनी जबरदस्त होती है कि वे भैंसों के जोंड के बावजूद अपने शिकार को नहीं छोड़तें। कर एक कुड़ू का पीछा कर रही थी शेरनी की निगाहें तेज हर कदम सतर्कता से भरा था कुड़ू अपनी प्यास बुजाने के लिए नदी की ओर बढ़ती है इस बात से अंजान की शिकारी उसकी घात में है जैसे ही कुड़ू ने अपने सिर को नीचे जुकाया और पानी पीना शुरू किया शेरनी ने बिजली की गती से छलांग लगाई कुड़ू के पास भागने का कोई मौका नहीं था शेरनी की तेजी और ताकत के सामने वह बेबस था अपने पंजह से कुड़ू को जमीन पर गिराते हुए शेरनी ने उसे पकड़ लिया और अपनी शिकार प्रवृति का प्रदर्शन करते हुए उसे जल्द ही मौत के हवाले कर दिया शेरनी ने कुड़ू की गर्दन पर जोरदार काट कर उसे समाप्त कर दिया शिकार पूरा होते ही शेरनी ने कुड़ू को घसीटते हुए जाडियों में ले जाकर अपनी भुक शांत की यह पंगल के खुले मैदान में घात लगा कर उस पर हमला करती हैं शिकार से बचने के लिए जेबरा भागने की कोशिश करता है लेकिन शेरनीयों की फूरती और ताकत के आगे उसकी कोई चाला की नहीं चलती थोड़े ही समय में वे जेबरा को नीचे गिरा देती हैं और उसे म ही होगा लेकिन वे धैरे से शेरनीयों के थोड़ा हटने का इंतजार करता है जैसे ही शेरनीया थोड़ी देर के लिए आराम करने या पानी पीने जाती हैं हायना फूरती से मौके का फायदा उठा कर जेबरा के मांस पर अपना हिसा लेने पहुँच दाता है वह तेजी से खाता है ताकि शेरनीया वापस आने से पहले अपनी भुक मिटा सके शेरनीया जब वापस लौटती हैं तो हायना वहां से भाग जाता है लेकिन वह पहले ही शिकार का लुप उठा चुका होता है दो शेर एक अकेले लेपर्ड पर हमला कर देते हैं लेपर्ड अपनी जान बचाने की पूरी कोशिश करता है लेकिन शेरों की ताकत और संख्या के सामने वेई कमजोर पढ़ जाता है दोनों शेर उसे घेर कर बेरहमी से मार डालते हैं शेरों की नुकीली दात और तम जोंके प्रहार से लेपर्ड की कोई उमीद नहीं बचती उसकी संघर्ष करने की कोशिश नाकाम हो जाती है और शेर उसे अपना शिकार बना लेते हैं जंगल के इस क्रूर दिर्षे में लेपर्ड की मौत हो जाती है और शेर अपनी जीत का जश्वरन मनाते हैं जंगल में जंगली भैंसें सबसे ताकतवर और सामुहिक रूप से जीवन जिनने वाली जान इनके समूह में हमेशा कुछ सदस्य सतर्क रहते हैं जो आसपास के खत्रों का ध्यान रखते हैं यदि किसी शिकारी के आने का आभास होता है तो पूरा समूह तुरंट एक जो ठोकर बच्चाव की तैयारी में लग जाता है जंगली भैंसों का यह सामूहिक जीवन उन्हें ज सर एक कड़े प्रतिरोध का सामना करना पड़ता है शेर आम और पर एक अकेले या कमजोर भैंस को निशाना बनाते हैं लेकिन भैंस का समूह कभी भी अपने साथी को अकेला नहीं छोड़ता जब शेर हमला करता है तो पूरी जुन मिलकर शेर का मुकाबला करता है जब शेर एक भैस पर हमला करता है तो समूह के अन्य सदसे तुरंत सतर्क हो जाते हैं पहले वे शेर की हरकतों पर नजर रखते हैं और देखते हैं कि शेर कहां से हमला करने की कोशिश कर रहा है फिर वे एक साथ मिलकर उसे भगाने की कोशिश करते हैं कई बार भैंसे शेर पर सीधा हमल कर देती हैं खास कर जब उनके छोटे बच्चे या कमजोर सदसे शिकार बनने की कगार पर होते हैं जंगली भैस की ताकत और उसके बड़े मजबूत सींग शेर के लिए घातक साबित हो सकते हैं कई गटनाओं में भैंशों के समूह ने शेर को इतना आक्रामक रूप से चुन करता होती है लेकिन जंगली भैस का एक समूह अपने आकार ताकत और सामूह एक शक्ती से शेर के इन गुणों का सामना कर सकता है कभी कभी भैंसों का समूह शेर को इतना बुरी तरह घायल कर देता है कि वेह अपनी जान से भी हात भो बैठता है भैंस का हमला शेर के लिए जान लेवा हो सकता है, खास कर जब भैंसें अपने सींगों का उप्योग करती है। उनका समूह हमेशा एक दूसरे की रक्षा करने के लिए तयार रहता है। पाक्रामक तरीके से उन्हें भगाने या मारने के लिए भी संगठित हो जाता है। जब शेर हमला करता है, तो भैंसों का जूंड एक अर्दचंद्रा कार भेरे में खड़ा हो जाता है, जिससे शेर का सामना करने में उन्हें समूह हिक ताकत मिलती है। वे अपने सींगों से शेर को दूर भगाने की कोशिश करते हैं और अगर शेर फिर भी हमला करने की कोशिश करता है, तो भैंसे उस पर सीधा हमला कर देती है। यह नजारा जंगल के निमों का एक जीता जाकता उधारन है, जहां केवल ताकत और एक ताही जीवित रहने का असली माध्यम होते हैं। भैंस और शेर के बीच की यह लड़ाई जंगल में अक्सर देखी जाती है। शेर, जो जंगल का सबसे प्रमुख शिकारी होता है, कई बार जंगली भैस के सामने हर माणने पर मजबूर हो जाता है। जंगल के इस प्राक्रितिक संतुलन में, जहां हर जानबर अपनी जगह बनाने के लिए संगर्श करता है, जंगली भैस से अपने समूह की ताकत और आपसी सहयोग से खुद को बचाने में काम्याब रहती है। कभी कभी शेर सफल होकर एक भैस को मार देता है, लेकिन यह प्रक्रिया उसके लिए बहुत कठिन और जोखिम भरी होती है। इस प्रकार, जंगली भैस से जंगल के नियमों के अनुसार ना केवल खुद को सुरक्षित रखती हैं, बलकि शेर जैसे खतरनाक शिकारी से भी निडर होकर सामना करती हैं। उनका समूह उने सुरक्षा प्रदान करता है और उनकी आपसी समझ और सहयोग शेर जैसे शक्तिशाली शिकारी के खिलाव भी काम आती है। शेर और भैस के बीच की यह जंग जंगल के जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जहां हर जानवर अपनी ताकत और बुध्यमत्ता का उप्योग करके जीवित रहने की कोशिश करता है। जंगली भैस अपने विशालाकार, ताकत और समूह में रहने की क्षमता के लिए जानी जाती हैं। वे जंगल के सबसे शक्तिशाली जानवरों में से एक होती हैं। और अपनी सामुहिक ताकत से कई बार शिकारियों का सामना करने में सक्षम होती है। लेकिन जब बात जंगल के सबसे खतरनाक शिकारी, शेरों की होती है, तो जंगली भैंसों को भी अपनी सीमाओं का आहसास होता है। भायन से कितनी भी ताकतवर कि ना हो, शेरों के सामने अक्सर उन्हें हारमानी पढ़ती है। इसका कारण शेरों का समूह में शिकार करना, उनकी रणनीती और उनकी खतरनाक फुरती है। जंगली भैंस, जिसे कित बठेलों के नाम से भी जाना जाता है, अफरिका के जंगलों में पाई जाती है। यह जानवर लगभग 900 किलोग्राम तक भारी हो सकता है और अपने बड़े नुकीले सींगों से शिकारियों का सामना करने में सक्षम होता है। जंगली भैंसे हमेशा समूह में रहती हैं, जो उनकी सबसे बड़ी ताकत मानी जाती है। जब शिकारी, खास कर शेर, किसी भैंस पर हमला करने की कोशिश करते हैं, तो पूरा समूह एक साथ आकर अपने साथी को बचाने का प्रयास करता है। यह सामूहिक जीवन भैंसों को शेरों से बचने का एक कारगर तरीका प्रदान करता है, क्योंकि एक अकेले शिकारी के लिए इतने बड़े और भारी जानवर को मारना बेहद मुश्किल होता है। यह सामूहिक संगठन के कारण पीछे हटना पड़ता है। शेरों का एक मुख्य फायदा यह अप होता है कि वे अपने शिकार को ठका देते हैं। जंगली भैंसे कितनी भी ताकत वर्क्य ना हो, शेरों की रणनीती के सामने उनकी ताकत कमजोर पढ़ जाती है। शेरों का समूह एक ही समय में भैंस के अलग-अलग हिस्सों पर हमला करता है, जिससे भैंस को भागने का मौका नहीं मिलता। शेर उसकी टांगों, गरदन और पीट पर अपने नुकीले पमजों और दातों से हमला करते हैं। इस ट्रकार भैंस की ताकत धीरे-धीरे कमजोर पढ़ने लगती है, और आखिरकार वे शेरों का शिकार बन जाती है। शेरों और जंगली भैंसों के बीच की लड़ाई जंगल का एक सबसे रोमान चक और खातरनाक द्रिश्य होता है। जब एक शेर अकेले किसी जंगली भैंस पर हमला करता है, तो उसकी जीत की संभावना बेहत कम होती है, क्योंकि भैंस के पास बड़े और मजबूत सींग होते हैं जिनसे वे अपने दुश्मन का सामना कर सकता है। लेकिन जब शेरों का समूव मिलकर हमला करता है, तो स्थिती पूरी तरह से बदल जाती है। एक बार जब भैंस अकेली हो जाती है, तो शेर समूव उसे घेर लेता है और उसकी गती को धीमा करने के लिए उसके पैरों पर हमला करता है। शेर अपने शिकार को धीरे धीरे कमजोर करने की कोशिश करते हैं। वे भैंस की गर्दन और पीट पर जोर से हमला करते हैं, जिससे वे गिर आए। भैंस को गिराने के बाद शेर उसे मार डालते हैं। यह पूरी प्रक्रिया बेहद हिंसक होती है और कभी कभी कई घंडे तक चलती है। भैंस कितनी भी ताकतवर कि ना हो, शेरों के सामने उसकी हार के पीछे कई कारण होते हैं। सबसे बड़ा कारण है शेरों का सामुहिक रूप से शिकार करना। शेरों का समुह एकता और सामुहिक ताकत का बेहतरीन उदाहरन है। वे संगठित धंग से काम करते हैं और उनका उद्धेशे केवल शिकार करना नहीं बल्कि उसे थकाद देना और उसकी शक्ती को कम करना होता है। भायन से अकेले शेरों का मुकाबला करने में सक्षम नहीं होती, खास कर जब शेर समूह में होते हैं। शेरों की फुर्ती और उनकी शिकार की तकनीक भैंसों की ताकत के सामने एक बड़ा फायदा होती है। भैंसों के पास केवल उनके सींग और उनके बड़े आकार होते हैं, जबकि शेरों के पास ताकत, चला की और समूह में काम करने की ख्रमता होती है। जंगल में शक्ति का संतुलन हमेशा परिवर्तन शील होता है। भायन से शेरों का मुख्य शिकार होती हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि शेर हमेशा विजी होते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि जंगली भैंसे शेरों को अपने सींगों से बुरी तरह गायल कर देती है। शेरों के लिए जंगली भैंस का शिकार करना आसान नहीं होता और उन्हें भी कई बार पीछे हटना पड़ता है। भैंस का जूंड अगर एक जूट होकर हमला करता है तो शेरों को भागने पर मजबूर कर सकता है। भैंसों का समूह शेर की खिलाफ एक दीवार की तरह काम करता है लेकिन अगर भैंसें बिखर जाएं तो शेरों के लिए उन्हें हराना आसान हो जाता है। इसलिए भायनसों को शेरों के सामने अपनी रक्षा के लिए हमेशा एक जूट रहना पड़ता है। शेर शिकार करने से पहले बहुत धैर्य से काम लेते हैं। वे अपने शिकार को बहुत देर तक देखते रहते हैं और उसकी गतिविदियों का अध्ययन करते हैं। शेरों की यह रणनीती। उन्हें जंगली भेस जैसी शक्तिशाली प्रजातियों का शिकार करने में मदद करती है। शेरों का मुख्य हतियार उनकी फूर्ती, ताकत और सामुहिक शक्ती है। वे अपने शिकार को अलग थलग करने के बाद उस पर हमला करते हैं और उसे थका कर मार देते हैं। शेर कभी भी अपने शिकार पर बिना योजना के हमला नहीं करते। वे हमेशा एक निश्चित रणनीती के तहट काम करते हैं, जिससे उनका शिकार सफल होता है। शेरों की यह बुध्यमत्ता उन्हें जंगल के सबसे खतरनाक शिकारी के रूप में स्थापिद करती है। शेरों की यह बुध्यमत्ता उन्हें जंगल के अन्य शिकारी जानवरों से अलग बनाती है। चाहे कितनी भी ताकत्वर क्यों ना हो शेरों का सामना नहीं कर पाती। शेरों की सबसे बड़ी ताकत उनकी सामुहित्ता है। जब वें शिकार करते हैं तो पूरा जुंड एक साथ काम करता है। एक शेर अकेला भेंस का शिकार करना मुश्किल पाता है। लेकिन जब एक पूरा जुंड साथ होता है तो उनके लिए यह बहुत आसान हो जाता है। शेर समुह बनाकर एक खास तरीके से हमला करते हैं जहां हर शेर की भूमे का तय होती है। पहला काम शिकार को चिनहित करना होता है। इसके बाद शेर उसे धीरे-धीरे अलग करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही शिकार जूंड से अलग होता है, शेर उस पर हमला कर देते हैं. यह रणनीती बहुत कारगर साबित होती है, क्यूंकि जंगली भैस का जूंड कभी-कभी अपने कमजोर सदस्य की मदद नहीं कर पाठा. शेरों का यह सामुहिक तरीका भैसों के जूंड के सामुहिक बचाव से ज्यादा प्रभावी होता है. भैसों का जूंड बहुत बड़ा होता है, लेकिन उनमें बेग सामन जसे और समझ नहीं होती जो शेरों में होती है. शेर अपने शिकार को पूरी तरह गेहर कर मारने की को बूठ सींग उन्हें शेरों से लड़ने में सक्षम बनाते हैं। کई बार शेरों को भैंसों के जुंड से पीछे हटना पड़ता है। खास कर जब जुंड में कई मजबूत भैंसे हों जो शेरों के फंले का जवाब देने में सक्षम हों। जब जंगली भेंसे एक जूठोकर शेरों का मुकाबला करती हैं, तो वे शेरों को कड़ी चुनावती देती हैं. कई बार ऐसा देखा गया है कि भेंसे शेरों को मार भी देती हैं. उनके सींग इतने मजबूत होते हैं कि वे शेर को गंभीर रूप से घायल कर सकते हैं. लेकि और सामुहित्ता भी जरूरी है। शेरों का जोंड अपनी ताकत और चालाकी के कारण जंगल में राज करता है। वे अपने शिकार की कमजोरियों का फायदा उठाते हैं और उसकी रण नीतियों को मातेते हैं। जंगली भयन सें, चाहे कितनी भी ताकतवर क्यों ना हो, शेरों के सामुहिक हमले के सामने टिक नहीं पाठी। शेरों का एक और बड़ा फायदा यह है कि वे हमेशा अपने शिकार को थका कर मारते हैं। जंगली भयन से भी बहुत तेज और ताकतवर होती हैं, लेकिन वे लंबी दूरी तक शेरों से बचने में सक्फल नहीं हो पाठी। जैसे ही भयन से ठकती हैं, शेर उन पर हमला कर देते हैं। इस तरह शेर अपने शिकार को कमजोर और ठका हुआ पाते ही हमला करते हैं। जंगली भयन से चाहे कितनी भी ताकतवर क्यू नहीं हो लंबे समय तक शेरों का सामना नहीं कर पाती। शेरों के जुन की विशेषता यह है कि वे समुहित्ता के साथ काम करते हैं। उनके जुन में हर शेर की एक खास भूमेका होती है। कुछ शेर शिकार को घेरते हैं, तो कुछ शिकार पर हमला करने का काम करते हैं। यह सामू है कि उजना और शक्ती का तालमेल है जो शेरों को जंगल के सबसे खतरनाक शिकारी बनाता है। शेरों की शिकार करने की तक्नीक इस बात पर आधारित होती है कि वे अपने शिकार को अलग थलग करें। जंगली भएंसों का जोंड काफी बड़ा और मजबूत होता है लेकिन शेर कभी पूरे जोंड पर हमला नहीं करते वे हमेशा कोशिश करते हैं कि जोंड में से कमजोर या युवा भेस को अलग कर दें। एक बार भेस जोंड से अलग हो जाती है तो शेरों के लिए उसे मारना काफी आसान हो जाता है। शेरों की यहरन नीती उनके शिकार करने की क्षमता को बेहद कुशल बनाती है। जंगली भएंसे जंगल के सबसे ताकतवर जानवरों में से एक मानी जाती है। उनकी ताकत और शक्ती का ऐसा समनवय होता है जो कई बार शेरों को पीछे हटने पर मजबूर कर देता है। जंगली भएंसों का सबसे बड़ा हत्यार उनके मजबूत सींग होते हैं। भएंसे अपने सींगों का इस्तिमाल ना केवल शेरों से बचाव करने के लिए करती हैं। बलकि व भएंसें ताकतवर होती हैं। फिर भी शेरों के सामने उन्हें कई बार भार मानी पड़ती है। इसका मुख्य कारण शेरों की चालाकी और संगठित योजना है। शेर हमेशा अपनी रणनीती में बदलाव करते रहते हैं और अपने शिकार की कमजोरियों का फायदा उठा भी जानते हैं कि भेंसें शारीरेक रूप से ताकतवर होती हैं लेकिन अगर उन्हें थका दिया जाए और जुंड से अलग कर दिया जाए तो वे उन्हें आसानी से मार सकते हैं। शेर अपने शिकार की ताकत को समझते हैं और उसी के अनुसार अपनी रणनीती तयार करते ह भेंसों की ताकत उनकी एक जुड़ता में होती है, लेकिन शेरों की चाला की इस एक जुड़ता को तोड़ने में सपल होती है। शेरों की सामुहिक्ता उनकी सबसे बड़ी ताकत है। उनके जोंड में एक स्पष्ट संरचना होती है, जहां हर शेर की भूमे का तै होती है। शेरों का जोंड एक परिवार की तरह काम करता है, जहां हर सदस्य एक दूसरे का साथ देता है. सामुहिक्ता के कारण शेर अपनी ताकत को कई गुना बढ़ा लेते हैं और किसी भी बड़े शिकार को आसानी से घेर सकते हैं वहीं भायनसों का जोंड भी सामुहिक्ता में विश्वास करता है लेकिन उनकी सामुहिक्ता शेरों की तरह संगठित नहीं होती भायन से अक्सर शेरों के हमले से खुद को बचाने की कोशिश करती हैं लेकिन शेरों की रणनीती के सामने वे सक्फल नहीं हो पाती शेरों का जूंड एक साथ मिलकर शिकार करता है और उनकी चाला की और सामुहिक्ता उनहें जंगल का सबसे ताकतवर शिकारी बनाती है शेरों की सामुहित्ता केवल शिकार तक सीमित नहीं होती बल्कि वे अपने परिवार और इलाके की रक्षा भी सामुहिक रूप से करते हैं शेर अपने जोंड के कमजोर सदस्यों की रक्षा करते हैं और अपने इलाके की सुरक्षा के लिए भी सामुहिक रूप से तयार रहते हैं जंगल का कानून बहुत स्पष्ट है केवल वही जीवित रहता है जो सबसे ताकतवर और चालाख हो शेरों की चालाखी और ताकत उन्हें जंगल का राजा बनाती है वे अपनी शिकार करने की रननीती में निपूर्ण होते हैं और उनकी सामुहित्ता उन्हें अदवितिये बनाती है भ्यंसों के बास ताकत होती है लेकिन शेरों की चालाखी और उनकी संगठित यूजना के सामने उनकी ताकत काम नहीं आती शेर हमेशा अपने शिकार को थका कर और अलग थलग करके मारने में विश्वास रखते हैं उनकी समुहित्ता और चालाकी का तालमेल भेंसों के समुहिक बचाव से भी ज्यादा प्रभावि साबित होती है भायन से शारीरिक रूप से उमजबूत होती हैं, लेकिन शेरों के सामने उनकी रणनीती कमजूर पढ़ जाती है। विना केवल अपनी ताकतवर निर्भर होते हैं, बल्कि अपनी चाला की और रन नीती से भी शिकार करते हैं. भायन से जंगल की दुनिया में सबसे ताकतवर जानवरों में से एक मानी जाती हैं। उनके पास ना केवल विशाल शरीर होता है, बलकि विग्घा तक सींगों से भी सुज़जित होती हैं, जो उन्हें शिकारियों से बचाने में सहायक होते हैं। भेंसों का जोन जब एक तो शेरों के लिए उनके सामने तिकना बेहद कठिन हो जाता है। शेर, जो जंगल के सबसे खतरनाक और चालाक शिकारी माने जाते हैं, भेंसों के सींगों से बचने की खूरी कोशिश करते हैं, क्यूंकि यदि भेंसे पलटवार करें, तो उनके लिए यह घा तक सिद्ध ह भेंसों की असली ताकत उनकी एक जुड़ता में होती है। जब शेर भेंसों के जूंड पर हमला करते हैं, तो वे सिर्फ एक या दो भेंसों को निशाना नहीं बनाते, बल्कि कोशिश करते हैं कि जूंड में कोई कमजोर सदस्य अलग हो जाए, लेकिन भेंसे हमेशा अपन जूंड के कमजोर सदस्यों की रक्षा के लिए तयार रहती हैं, वे शेरों से मुकाबला करने के लिए सामुहिक रूप से हमला करती हैं, और इस सामुहिक हमले के कारण शेरों को पीछे हटने पर मजबूर होना पड़ता है। कई बार देखा गया है कि जब शेर अकेले या कम संख्या में होते हैं, तो भैंसों का जूंड उन्हे खदेड देता है, खास कर तब जब भैंसे एक साथ हमला करती हैं, तो शेरों के लिए उनकी ताकत और घातक सींगों का सामना करना मुश्किल हो जाता है। उनकी एक जुड़ता है और इसलिए वे हमेशा इस एक जुड़ता को तोड़ने की कोशिश करते हैं। शेर आम और पर भ्यांसों को डराने या उन्हें भागने के लिए मजबूर करने की रणनीती अपनाते हैं। शेर अपनी चाला की सिब भ्यांसों के जुड़ में से किसी कमजोर सदस्या, जैसे की बच्चे या भुजूर भ्यांस को अलग करने की कोशिश करते हैं। एक बार जब कोई कमजोर भ्यांस जुंड से अलग हो जाती है, तो शेर उस पर हमला करने का मौका नहीं छोड़ते। शेरों की यहरण नीती उन्हें अक्सर सफल बनाती है, क्यूंकि वे जानते हैं कि अकेली भैस का सामना करना उनकी सामुहिक ताकत के मुकाबले ज्यादा आसान होता है। जब भ्यांसे शेरों के हमले से भग जाती हैं, तो वे बेहत खत्तरनाक हो सकती हैं। उनके विशालाकार और ताकतवर सींग शेरों के लिए जान लेवा साबित हो सकते हैं। भ्यांसों के जूंड से दूर रहते हैं जब तक कि वे जूंड के किसी कमजोर सदस्य को अलग न कर लें। हाला कि भ्यांसों की एक जुड़ता और ताकत उनके सबसे बड़ी हतियार होते हैं। फिर भी कई बार शेर अपनी चालाकी से उन्हें मादे देते हैं। शेर अपनी शिकार करने की रणनीती में बेहद चालाक होते हैं। वे भ्यांसों को ठकाने की कोशिश करते हैं। और जब वे देख लेते हैं कि कोई कमजोर सदस्य जूंड से अलग हो गया है, तो वे उस पर तेजी से हमला करते हैं। भ्यांसों की हार का सबसे। बड़ा कारण यह होता है कि वे शेरों की चालाकी का सामना करने में सक्षम नहीं हो पाथी। शेर अपनी सामुह एक शक्ती और चालाकरणनीती से भ्यांसों के जूंड को विभाजित कर देते हैं। और जब भैन से जुंड से अलग हो जाती हैं, तो उनका सामना करना मुश्किल हो जाता है। जंगल में केवल वही जानवर जीवित रह पाते हैं, जो चालाकी और ताकत का सही संतुलन बना कर चलते हैं। भायन सें ताकतवर जरूर होती हैं, लेकिन शेरों की चालाकी और संगठे थमले के सामने उनकी ताकत कमजोर पड़ जाती है। शेरों की सामुहिक शिकार करने की तकनीक और उनकी योजना उन्हें जंगल के सबसे खतरनाक शिकारी बनाती है। शेर हमेशा अपने शिकार को थकाने और जूंड से अलग करने की कोशिश करते हैं, ताकि उनका सामना करना आसान हो जाए। भेंसों की एक जुड़ता उनकी सबसे बड़ी ताकत हैं, लेकिन शेरों की चाला की और रन नीती अक्सर इस एक जुड़ता को तोड़ देती है। यही कारण है कि भेंसें चाहे कितनी भी ताकतवर क्यों ना हो, शेरों के सामने कई बार हार माणने पर मजबूर हो जाती हैं। यही कारण हैं, यही कारण हैं। यही कारण हैं, यही कारण हैं, यही कारण हैं। यही कारण हैं, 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 झाल झाल